शुभ प्रभात प्यारे बच्चों। आशा करती हूँ आप सभी अपने घर पर स्वस्थ होंगे और अपने कार्य को ठीक प्रकार से कर रहे होंगे। जो भी आपके अध्यापिकाओं द्वारा, अध्यापक द्वारा दिया जा रहा है, उस सभी कार्य को आप समय से पूर्ण कर रहे होंगे। तो चलिए इस वीडियो में हम नए पाठ को पढ़ेंगे और समझेंगे कि उस पाठ में क्या कुछ दिया गया है। बच्चों, जैसा कि आप यह चित्र देख रहे हैं, यह चित्र एक सुंदर चिड़िया का है। क्या आप बता सकते हैं कि ये कौन सी चिड़िया है, कौन सा पक्षी है? क्या आप जानते हैं इसके बारे में? नहीं? चलिए हम चर्चा करते हैं इस सुंदर चिड़िया के बारे में इस पाठ में। तो हमारे पाठ का नंबर है नौ, पाठ नौ, ठीक है। यह एक और चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में चिड़िया के सिर पर यहाँ एक कलगी दी गई है, इसे कहते हैं कलगी। और इसकी पूंछ के नीचे का भाग लाल रंग का है, पूंछ के नीचे का भाग लाल रंग का है। और जो पूंछ का सिरा है वह किस रंग का है? वह है सफ़ेद रंग का। समझे कुछ कि इस चिड़िया का नाम क्या है? इस चिड़िया को बुलबुल कहते हैं। क्या कहते हैं? बुलबुल। एक और चित्र हम देखेंगे। देखिए कितनी सुंदर लग रही है चिड़िया। इसके पूंछ के नीचे का हिस्सा लाल है, इसके सिर का हिस्सा काला है, इसके शरीर का रंग भूरा है और पूंछ के सिरे का रंग कैसा है? सफ़ेद है, है ना? तो अब आप समझ गए हैं इस चिड़िया को क्या कहते हैं? बुलबुल। क्या कहते हैं? बुलबुल। अच्छा बच्चों, जिस चिड़िया के सिर पर कलगी होती है इसको कहते हैं सिपाही बुलबुल। जिस जिस बुलबुल चिड़िया के सिर पर कलगी होती है उसे कहते हैं सिपाही बुलबुल, ठीक है। और देखिए, बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है। देख रहे हैं ना आप? यहाँ बुलबुल ने दो अंडे दिए हुए हैं और यहाँ तीन अंडे दिए हुए हैं। तो बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे ही देती है। और इनके अंडों का रंग कैसा है? हल्का गुलाबी। और उस पर कुछ छोटे छोटे निशान बने हुए हैं, भूरे कलर के, भूरे रंग के। भूरे रंग की कुछ जगह जगह बिंदियाँ हैं जो इनके अंडों के ऊपर होती हैं। तो बुलबुल के अंडों का रंग कैसा होता है? गुलाबी, है ना? और बुलबुल एक बार में कितने अंडे देती है? दो या तीन अंडे। दो या तीन अंडे, ठीक है? चलिए और जानते हैं इस पक्षी के बारे में कि ये देखिए, ये बुलबुल चिड़िया के अंडों से बच्चे बाहर आ चुके हैं। यहाँ नीचे के चित्र में क्या दिया गया है कि बुलबुल अपने बच्चों को कुछ खिला रही है। तो बुलबुल कीड़े मकोड़े भी खाती है और फल इत्यादि भी खाती है, ठीक है? जैसे मटर हो गया, छोटे फल, छोटी सब्जी। कुछ और चित्र हम देखते हैं यहाँ। यह देखिए, यह अपने बच्चों को कीड़े मकोड़े खिला रही है। इससे हमें पता चलता है कि बुलबुल कीड़े मकोड़े भी खाती है। और यहाँ नीचे के चित्र में क्या दिया गया है कि यह फल भी खा रही है। तो यह दोनों ही प्रकार की चीज़ें खाती है, कीड़े मकोड़े भी खाती है और फल भी खाती है, फल इत्यादि भी खाती है। इसे मटर खाना भी अच्छा लगता है क्योंकि उसका आकार छोटा होता है और वह मुलायम होती है, तो वह आसानी से इन्हें खा सकती है। तो हमारे पाठ का नाम है बुलबुल, है ना? पाठ नौ, बुलबुल। आपने बुलबुल चिड़िया के बारे में कितनी बातें जानी हैं, यही सब बातें हम पाठ के अंदर पढ़ेंगे। पढ़ते समय आप मेरे साथ हर वाक्य को दोहराएंगे और मेरे साथ पढ़ते चलेंगे, ठीक है? तो चलिए पाठ की शुरुआत करते हैं। पाठ नौ, बुलबुल।
पाठ नौ, बुलबुल। आप सबसे पहले अपनी नोटबुक में पाठ का नाम लिखेंगे। उसके नीचे आप सबसे पहले आप पाठ का नंबर लिखेंगे और उसके नीचे आप पाठ का नाम लिखेंगे। सबसे ऊपर क्या लिखना है आपको? पाठ का नंबर, पाठ नौ। उसके नीचे आप लिखेंगे पाठ का नाम बुलबुल। इस भाग में आप डेट डालेंगे, तारीख डालेंगे। उसके बाद आप शुरू करेंगे लिखना कठिन शब्द। यहाँ कुछ पाठ नौ बुलबुल, इससे संबंधित कुछ कठिन शब्द दिए गए हैं। हम उन कठिन शब्दों को पढ़ेंगे ताकि उन कठिन शब्दों को पढ़कर आप आसानी से पाठ को पढ़ सकें। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। कठिन शब्दों से पहला कठिन शब्द दिया गया है चिड़िया। च च में छोटी ई की मात्रा, ड ड में छोटी ई की मात्रा, ड के नीचे अनुस्वार। जब हम ये लिखा है ड, इसके नीचे जब हम अनुस्वार लगा देते हैं तो ये बन जाता है अड़ अड़ अड़। चिड़ी या, या में आ की मात्रा या, चिड़िया चिड़िया। दूसरा शब्द दिया गया है आवाज आवाज। वैसे ही यहाँ पर ज लिखा गया है, अगर हम ज को बिना अनुस्वार के पढ़ेंगे तो उसे पढ़ेंगे हम ज, लेकिन जब ज के नीचे अनुस्वार लग जाएगा तो इसे क्या पढ़ेंगे? ज ज। क्या पढ़ेंगे? ज। तो ये क्या बन गया शब्द? अ में आ की मात्रा आ, व में आ की मात्रा वा, ज के नीचे अनुस्वार ज, आवाज। क्या पढ़ेंगे? आवाज। अगला शब्द दिया गया है पूंछ। प, प में बड़े उ की मात्रा, चंद्र बिंदु, पू छ, पूंछ पूंछ। अगला शब्द दिया गया है शरीर। श, र में बड़ी ई की मात्रा, र, शरीर। श, र में बड़ी ई की मात्रा, री, र, शरीर। अगला शब्द दिया गया है ऊँची। ऊ, बड़ा ऊ, चंद्र बिंदु बड़े ऊ के ऊपर चंद्र बिंदु ऊ। च में बड़ी ई की मात्रा ची, ऊँची। क्या शब्द है ये? ऊँची। अगला शब्द है सिपाही। स स में छोटी ई की मात्रा, प में आ की मात्रा, ह में बड़ी ई की मात्रा, सिपाही। सिपाही। अगला शब्द दिया गया है ढूंढ कर। ढ ढ में बड़े उ की मात्रा, ढू, चंद्र बिंदु ढू, ढ, क, र, ढूंढ कर। ढूंढ कर। क्या शब्द है ये? ढूंढ कर। अगला शब्द दिया गया है अमरूद। अ, म, र र में बड़े उ की मात्रा, द, अमरूद। अमरूद, र में बड़े उ की मात्रा, रू, अमरूद। ठीक है, अगला शब्द दिया गया है घोंसला। घोंसला, घ घ में ओ की मात्रा, अनुस्वार, अंक की मात्रा, स, ल में आ की मात्रा, ला, घों स ला, घोंसला। घोंसला। अगला शब्द दिया गया है बैंगनी। ब ब में आई की मात्रा, बै, अंक की मात्रा साथ में बैंग, ग, न में बड़ी ई की मात्रा, नी, बैंगनी। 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 अगला शब्द दिया गया है बिंदियाँ। ब में छोटी ई की मात्रा, अंक की मात्रा, बिन, द में छोटी ई की मात्रा, दी, य में आ की मात्रा और चंद्र बिंदु, बिंदियाँ। बिंदियाँ। तो ये कठिन शब्द थे। एक बार हम फिर से पढ़ेंगे इन कठिन शब्दों को। पहला है चिड़िया। चिड़िया। दूसरा है आवाज। आवाज। अगला शब्द है पूंछ। पूंछ। अगला शब्द दिया गया है शरीर। शरीर। अगला शब्द दिया गया है ऊँची। ऊँची। अगला शब्द है सिपाही। सिपाही। अगला शब्द है ढूंढ कर। ढूंढ कर। ढूंढ कर।
अगला शब्द दिया गया है अमरूद। अमरूद। आपको भी अगर किसी शब्द को पढ़ने में दिक्कत आती है तो उस शब्द को आप पाँच छः बार दोहराएँ, आपको आसानी से वह शब्द पढ़ने में आ जाएगा। किसी भी शब्द को पढ़ने में समस्या है, आप उस शब्द को पाँच से छः बार दोहराएँ, आपको वह सब शब्द आसानी से समझ में आएगा और आसानी से आप उसे पढ़ पाएँगे। ठीक है? अगला शब्द है घोंसला। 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 अगला शब्द है बैंगनी। बैंगनी। और आखिरी शब्द क्या दिया गया है? बिंदियाँ। बिंदियाँ। शब्दों को पढ़ते समय मात्राओं को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे ताकि मात्राओं की गलती ना हो। ठीक है? तो चलिए अब हम पाठ की शुरुआत करते हैं, पाठ को पढ़ेंगे। क्या तुमने कभी बुलबुल देखी है? बुलबुल को पहचानने का एक सरल तरीका है। यदि तुम्हें कोई चिड़िया तेज आवाज़ में बोलती हुई मिले तो उसकी पूंछ को देखो। यदि पूंछ के नीचे वाली जगह लाल हो तो समझो वह चिड़िया बुलबुल है। क्या पहचान है बुलबुल की? एक तो इसकी बुलबुल की आवाज़ बहुत तेज़ होती है, ये बहुत तेज़ स्वर में बोलती है। और दूसरा इसको पहचानने का तरीका है कि जैसे मैंने अभी चित्र में दिखाया, इसकी पूंछ के नीचे वाला हिस्सा लाल होता है। तो आप कभी इस तरह की चिड़िया को देखेंगे तो तुरंत समझ जाएँगे कि यह बुलबुल चिड़िया है, है ना? जब वह उड़े तो पूंछ का सिरा भी ध्यान से देखना। यह पूंछ का सिरा होता है, इसे बोलते हैं पूंछ का सिरा। तो बुलबुल की पूंछ के सिरे का रंग सफ़ेद होता है। जैसे हमने चित्र में देखा था, बुलबुल की पूंछ के सिरे का रंग सफ़ेद होता है। उसका बाकी शरीर भूरा और सिर का रंग काला होता है।
तो बुलबुल की पूंछ के सिरे का रंग कैसा होता है? सफ़ेद, है ना? और उसके पूरे शरीर का रंग कैसा होता है? भूरा और सिर का रंग काला होता है, ठीक है? बुलबुल ऊँची आवाज़ में बोलती है। इसकी आवाज़ बहुत ही तेज़ होती है, ऊँची होती है। बुलबुल को हम लोगों से कोई डर नहीं लगता। हम लोगों मतलब मनुष्यों से। मनुष्यों से बुलबुल को कोई डर नहीं लगता। तुम्हें शायद एक बुलबुल ऐसी भी मिले जिसके सिर पर काले रंग की कलगी हो, जिसके सिर पर काले रंग की कलगी हो, उसे सिपाही बुलबुल कहते हैं। जिसके सिर पर काले रंग की कलगी होती है, उस बुलबुल को क्या कहते हैं? सिपाही बुलबुल। ठीक है? बुलबुल पीपल या बरगद के पेड़ पर कीड़े ढूंढकर खाती है। क्या खाती है बुलबुल? बरगद या पीपल के पेड़ पर कीड़े ढूंढकर खाती है। पीपल के पेड़ पर या बरगद के पेड़ पर जो कीड़े होते हैं, बुलबुल उन्हें ढूंढ ढूंढ कर खाती है। वह हमारी तरह सब्ज़ी और फल भी खाती है। वह कीड़े मकोड़े भी खाती है और हमारी तरह सब्ज़ी और फल भी खाती है। अमरूद के बगीचे या मटर के खेत पर बुलबुल काफ़ी ज़ोर से हमला करती है। ज़ोर से हमला करती है का मतलब उसे ये चीज़ें बहुत अधिक पसंद होती हैं। तो इन चीज़ों को बुलबुल बहुत अधिक खाती है। अमरूद पसंद है बुलबुल को और मटर पसंद है बुलबुल को। उसके साथ साथ कीड़े मकोड़े भी खाने पसंद करती है वो, ठीक है? वह अपना घोंसला सूखी हुई घास और छोटे पौधों को, पौधों की पतली जड़ों से बुनती है। वह अपना घोंसला सूखी हुई घास और छोटे पौधों की पतली जड़ों से बुनती है। जो पौधों की जड़ें होती हैं, उनके द्वारा या जो सूखी हुई घास होती है, उनके द्वारा वह अपना घोंसला बनाती है। घोंसला अंदर से एक सुंदर कटोरे जैसा दिखता है।
जैसे आपके घर में बाउल होते हैं, कटोरे होते हैं, वैसे ही बिल्कुल कटोरे नुमा बुलबुल अपना घोंसला बनाती है। बुलबुल का घोंसला बिल्कुल कटोरे के जैसा दिखता है। बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है। मैंने आपको दिखाया था चित्र में कि बुलबुल एक बार में कितने अंडे देती है? दो या तीन अंडे। बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है। उन, उसके अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। उसके अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। बुलबुल के अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। तुम उन्हें ध्यान से देखो तो तुम्हें उन पर कुछ लाल, कुछ भूरी और कुछ बैंगनी बिंदियाँ दिखाई देंगी। जैसे मैंने आपको चित्र में दिखाया था कि बुलबुल के अंडे किस रंग के होते हैं? गुलाबी रंग के, है ना? एक बार हम फिर फिर से चित्र देख लेते हैं बुलबुल के अंडों का कि बुलबुल के अंडे किस रंग के होते हैं। ये देखिए, ये बुलबुल के अंडे हैं। बुलबुल के अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं और इसके अंडों पर कुछ भूरी, कुछ बैंगनी बिंदियाँ होती हैं छोटी छोटी है ना? और ये देखिए, इसके शरीर का रंग भूरा होता है, पूंछ के नीचे का हिस्सा लाल होता है, इसका सिर, बुलबुल का सिर काला होता है और पूंछ का सिरा, इसको सिरा बोलते हैं, सिर नहीं सिरा, यह किस रंग का होता है? सफ़ेद रंग का, है ना? तो आपने बुलबुल के चित्र के द्वारा जान लिया है कि बुलबुल किस रंग की होती है, वह कितने अंडे देती है, उसके अंडे किस रंग के होते हैं, बुलबुल क्या खाती है है ना? और सिपाही बुलबुल को कैसे पहचानेंगे कि सिपाही बुलबुल कौन होती है, वो कैसी दिखती है? तो ये सिपाही बुलबुल है, ये सिपाही बुलबुल है। क्यों? क्योंकि इसके सिर पर कलगी है और जिस बुलबुल के सिर पर कलगी होती है वह कौन सी बुलबुल होती है? सिपाही बुलबुल, है ना? तो अब आप आसानी से बुलबुल को पहचान सकते हैं, है ना? आप आराम से आसानी से बुलबुल को पहचान सकते हैं।
वह क्या खाती है, उसके अंडे कैसे होते हैं, वह फल, सब्जियां तथा कीड़े मकोड़े दोनों ही चीज़ें खूब शौक से खाती है। उसकी आवाज़ बहुत तेज़ होती है। तो इस पाठ में हमने जाना कि बुलबुल देखने में कैसी होती है, उसके अंडे कैसे होते हैं, कैसे वो बोलती है, वह क्या क्या खाती है, उसका घोंसला कैसा होता है, किसके आकार का होता है, जब वह अपना घोंसला बनाती है तो वह किस आकार का होता है, किस तरह का दिखता है, कटोरे नुमा, कटोरे नुमा, है ना। तो यह सब चीज़ें हमने इस पाठ के अंतर्गत पढ़ी, पाठ नौ बुलबुल। तो आप इस पाठ को पढ़िएगा ध्यान से और घर में अपने माता-पिता को सुनाइएगा। साई राम, थैंक यू. तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो में हम इस पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तर करेंगे, ठीक है।